साहिल नाम के शक्स ने बरबरता की सारी हदें बार कर दी साहिल ने 16 साल की लड़की की बीच रास्ते में सरे बाजार हत्या कर दी अब इस पूरे मामले में एक एक कर नए लोगों के नाम जुड़ते जा रहे हैं साहिल ने जो बयान दिया है, उसमें एक खुलासा होता है, कि एक जबरू नाम का शक्स है, जिसके चलते साहिल ने बरबरता पर उतरने का फैसला किया। अब चलरी जाज के बीच पता चला है, कि साक्षी ने साहिल को एक ओडियो संदेश भेजा था, इसमें साक्षी कहती है, गली का बदमाश है तू, कहां गई तेरी बदमाशी, वहीं पुलिस का कहना है, कि शायद इस ओडियो से ही साहिल आग बबूला हो गया, 15 दिन पहले साहि ने हरिद्वार से चाकू खरीदा था, उसने अपनी सुरक्षा और इमेच चमकाने के लिए चाकू रखना शुरू कर दिया था, उसके बाद फिर 27 माई को साक्षी और साहिल के बीच लडाई हुई, साक्षी ने इसके बाद ये बाद अपनी दोस्त भावना और अपने दोस जबरू को बताई, उसके बाद जबरू ने साहिल को धमकाया था, कि वो उससे दूर रहे, इसके बाद साहिल खुद को अपमानित मैसूस करने लगा था, जब की, साहिल के बयान के मुताबिक जबरू साक्षी का दोस्त और अपने इलाके का दबंग व्यक्ति है, वो शाबा साहिल ने अपने दिमाग में बैठा लिया, कहा जा रहा है, कि यहीं से उसने सोच लिया था, कि अब साक्षी को रास्ते से हटा देगा, इसलिए अपनी जान खत्रे में देख, साहिल ने साक्षी को मारना ठीक समझा, वहीं दूसरी ओर, अब जबरू मीडिया के सामने आ गय है, एक किरदार है, नाम जवरू उर्फ आजय, या कह लिजिए आजय उर्फ जवरू, लोग यह कह रहे हैं, मेरी कुछ नावाले बच्चों से बहुत थी, उनका यह कहना है कि जवरू की मुलाकात दस दिन पहले उस लड़की से हुई थी, पहले से वो नहीं हुई है, वो म क्यों टोर्चर कर रहे हो, बात खतम करो यहीं, पर ही, इतनी बात करने के बाद हम वहां से आ गए थे, तो फिर अगले दिन उसका मडर ही करा हुई, यही बात थी, जब उसका मडर हुआ, उसकी जान गई, उससे पहले आखरी बार आपकी बात चीत हो लड़की से कब हुई कि जबरू और साथ में एक लड़की जिसका नाम बताया जा रहा है, दोनों मिलकर धमकाने के लिए साहिल के पास पहुँचे। बाड़ा आदमी अपना काम देंदे से ध्यान रखता हूं, बस। पहले कभी आपकी बातचीत ही पर चाहे था? पहले कभी बातचीत नहीं थी, बागी यही बूमते रहते थे, मिलते थे, बस। शाक्षी से जो लड़की थी, जिसकी मौत हुई, अथ्या कर देगी, उससे को लड़की आपके पास आई, तो बहुत घबराई हुई थी, क्या उसका हावाव कैसे थे, आपकी उससे मुलाकात हुई है, बैठी हुई थी मेरे पास, आके बैठी थी, तो उसने मेरे को पूरा अराम से बैठ के रिलेक्स होके बताया था, कि वहाई ऐसी ऐसी बात है, और ए से मिलने पहुची या उसका परचा आप से कैसे हुआ? भावना और लड़की आई थी, भावना मृतका को आपके पास लेकर पहुची थी? भावना मेरे साथ की लड़की है, यह बात पूरी तरह की से गलत है, कि आपने और भावना ने मिलकर एक दिन पहले साहिल के उपर क्यों मारा? लड़की को मारा क्यों? आपने क्योंकि उस लड़की से भी बात की है, और आपने साहिल को समझाने की कोशिश करी क्योंकि यह बता है, कि इसका पीजा छोड़ दो, अपना बात खतम करो, उसके साथ 15-17 लड़की और भी थे, उन्होंने भी कुछ नहीं कहा, साह करने भी वहां पे कुछ निका, तो हम आ गए तेगर, मृतिका जब उस गली से गोजर रही थी, तो उसने फोन करके उसको बलाया था, या उसका डेली रूटीन था, वहां से आना जाना तो उसने घेर के उसको मारा? लेकिन सुनने में यह आई है, वह फरेस होने के लिए अज़